एक बार फिर से डूबने को तैयार रेफरल अस्पताल रघुनाथपुर। रेफरल अस्पताल के कर्मियों और मरीजों को अस्पताल में डूबने का डर सताने लगा है। मैं बात कर रहा हूं रघुनाथपुर रेफरल अस्पताल की। मौसम विभाग द्वारा जारी पूर्व सूचना के अनुसार निसर्ग तूफान का असर गुरुवार की रात और शुक्रवार को पूरे दिन रघुनाथपुर में मूसलाधार बारिश के रूप में देखने को मिला। उक्त बारिश को देख पिछली बारिश की याद और अस्पताल परिसर में लगे घुटने भर पानी को तीन महीनों तक झेलने भर की याद से आंग सिहर जा रहा है अस्पताल के कर्मियों और मरीजों का। शुक्रवार की बारिश को देखकर इस बार भी अस्पताल के डूबने की पूरी संभावना जताई जा रही है। अस्पताल का भवन भी काफी जर्जर हालत में है, जो कभी भी बड़े हादसे के रूप में ब्रेकिंग खबर बन सकता है। रघुनाथपुर बाजार के बीचों बीच स्थित मुख्य नाले की सफाई जून के प्रथम सप्ताह तक नहीं हुई है, जिस कारण भारी बारिश होने पर जल जमाव की निकासी नहीं होगी और उस सूरत में रेफरल अस्पताल रघुनाथपुर का दक्षिण टोला, प्रखंड परिसर और शहीद मैदान एक बार फिर से डूब सकते हैं। मुख्य नाले को स्थानीय लोगों ने खो, पलानी वगैरह से अतिक्रमण कर नाले के वास्तविक रूप को मिटा दिया है। रेफरल अस्पताल के कायाकल्प, जीर्णोद्धार, मॉडल अस्पताल व अस्पताल के विभिन्न विभागों के डॉक्टरों की प्रतिनियुक्ति की चर्चाएं अब केवल सोशल मीडिया तक ही सीमित रह गई है। जनप्रतिनिधियों को कोई खास मतलब नहीं है अस्पताल से। आपको बताते चले कि उक्त अस्पताल के बदबूदार जल जमाव के निकास, भवन निर्माण वगैरह अन्य मांगों को अविलंब दूर करने हेतु निख्ती कला निवासी पूर्व छात्र नेता और आज के भाजपा मंडल पूर्वी के कार्यकारी अध्यक्ष राजीव श्रीवास्तव ने प्रशासन को सूचित करते हुए 21 जुलाई 2020 को घुटने भर बदबूदार पानी में अकेले आमरण अनशन पर बैठ गए थे, जिसकी सूचना अखबारों के माध्यम से पाकर जदयू के वरिष्ठ नेता और सांसद पति अजय सिंह ने 23 जुलाई की रात को 11 बजे अनशनकारी श्रीवास्तव से मिलकर स्वास्थ्य की कुशल क्षेम पूछते हुए अस्पताल परिसर में मनरेगा से मिट्टी भरवाने का आश्वासन देकर अनशन खत्म करने का अनुरोध किया, जिस पर 24 जुलाई को स्थानीय प्रखंड विकास पदाधिकारी संतोष कुमार मिश्रा ने अनशनकारी राजीव को जूस पिलाने के दरमियान 24 घंटे के अंदर पंप सेट के सहारे अस्पताल परिसर में लगे बरसात के पानी को निकालने का आश्वासन दर्जनों मुखिया गणों की मौजूदगी में दिया।
जो हवा हवाई साबित हो गया। उसके बाद अस्पताल की नींव रखने वाले मांझी विधायक विजय शंकर दुबे ने घुटने भर पानी में बाइक पर बैठकर अस्पताल के भवन का निरीक्षण किया। वह मीडिया को संबोधन के दरमियान एक सवाल पर दुबे ने बताया कि इसी वर्ष यानी कि 2019 में, मैं बीते साल 2019 की बात कर रहा हूं, उस समय सूबे के स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे से मिलकर अस्पताल का मुआयना कराएंगे। संजोग से स्वास्थ्य मंत्री अपने पार्टी यानी कि भाजपा के प्रचार प्रसार एवं रघुनाथपुर की जनता को सीए और एनआरसी कानून को रघुनाथपुर की जनता को समझाने अस्पताल के सटे शहीद मैदान में एक कार्यक्रम में कई घंटों तक रुके थे, लेकिन एक स्वास्थ्य मंत्री होने के नाते अस्पताल परिसर में पैर रखना भी उचित नहीं समझा। जनता भी दोषी है। उक्त अस्पताल में जल जमाव और कुव्यवस्था के खिलाफ रघुनाथपुर प्रखंड क्षेत्र के किसी भी जनता ने सरकार द्वारा बनाई गई लोक शिकायत में शिकायत दर्ज नहीं कराई, इसलिए जनता भी दोषी है। ShriNarad Media अपने पाठकों से ये अपील करता है कि खबर पढ़ते ही बिना देरी किए घर बैठे अपने मोबाइल से गूगल के सहारे अनुमंडलीय लोक शिकायत के साइट पर जाकर शिकायत दर्ज करावें। जब एक ही विषय को सैकड़ों शिकायत आएगी तो बड़े से बड़े अधिकारी को जगना पड़ेगा और जगे होने के बावजूद सोने का नाटक कर रहे अधिकारियों को अपने नींद से बाहर आना पड़ेगा। समस्या का निदान एक वार्ड सदस्य से लेकर पंचायत स्तर के प्रतिनिधि, संबंधित अंचलाधिकारी, पंचायत स्तर के प्रतिनिधि, संबंधित अंचलाधिकारी अगर संकल्पित भाव से प्रयास करें तो समस्या जादू की तरह छूमंतर गायब हो जाएगा। मुख्य नाले की जमीन पर से कुछ एक अतिक्रमणकारियों के कब्जे को हटाकर मनरेगा या अस्पताल के रोगी कल्याण समिति से योजना लेकर अगर नाले की समुचित सफाई करा दी जाए तो अस्पताल परिसर में जल जमाव की समस्या दूर हो सकती है। लेकिन सूत्र बताते हैं कि कुछ एक अतिक्रमणकारी की काफ़ी दबंग और राजनैतिक प्रभाव वाले धनवान लोग हैं, जिस कारण प्रशासन भी हाथ डालने से बचना चाहती है। अब रघुनाथपुर की जनता को डिसाइड करना है कि क्या करना है। फिलहाल आप कहीं मत जाइए, देख रहे हैं आप नारद मीडिया।